अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त farhan rasheed और आप इस समय देख रहे हैं हमारा YouTube channel farhan rasheed TV। दोस्तों, इलेक्शंस की ज़ोरदार तैयारी चल रही है और andhra pradesh की बात करेंगे तो वाईएस शर्मिला गारू जो कांग्रेस में बहुत ही धूमधाम से ज्वाइन हुए थे, उनका अता पता नहीं है। फ़िलहाल andhra pradesh में वाईएस शर्मिला गारू और कांग्रेस लापता है। बात करेंगे टीडीपी की, तो टीडीपी में और जो है गठबंधन किया है बीजेपी और जनसेना के साथ। अब इस बात यहीं पे ख़त्म नहीं होती। अगर मुसलमान सोचे कि टीडीपी या जनसेना को सपोर्ट करे तो क्या हुआ, चंद हलकों में बात ये आ रही है कि वो वहाँ के लोकल एमएलए से नाराज़ हैं, सिटिंग एमएलए से, इसलिए टीडीपी या जनसेना को वोट देने के लिए सोच रही है। जब सोच रही थी तो देख रहे हैं मुसलमान जो है देख रहा है कि टीडीपी में सिर्फ एक ही मुसलमान को सीट मिली है। अब YS Jagan Mohan Reddy Garu ने कहीं ना कहीं जो है मेहनत किया है और ऐसी कोई कसर नहीं छोड़ी जहां पे उनसे जो है मुसलमान नाराज़ हो। जी हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हैं। जगन मोहन रेड्डी गारू ने इस बार अपनी पार्टी वाईएसआर कांग्रेस से 7 एमएलए कैंडिडेट्स को उतारा है। सात मुस्लिम कैंडिडेट्स, सॉरी, सात मुस्लिम कैंडिडेट्स को टिकट दिया है। उनके नाम कुछ ऐसे हैं, विजयवाड़ा ईस्ट से शेख आसिफ को दिया गया है, गुंटूर ईस्ट से शेख नूरी फातिमा को दिया गया है। इससे पहले वाईएसआर के सिटिंग एमएलए, प्रेजेंट जो सिटिंग एमएलए हैं वो है <coughs> शेख मुस्तफ़ा। अब उनको हटा करके <coughs> शेख नूरी फातिमा को टिकट दिया है, एक मुस्लिम महिला को टिकट दिया गया है। यहाँ पे भी उन्होंने जो है मुसलमानों के साथ इंसाफ करने की कोशिश किया है। और kurnool सिटी से खलील अहमद और <coughs> माफ़ करिएगा गला थोड़ा ख़राब है, मदनपल्ली से निसार अहमद को टिकट मिली है। कड़पा से हमारे present sitting deputy chief minister Amjad Basha साहब को टिकट मिली है, बहुत बहुत मुबारकबाद हो। फिर kurnool से kurnool से हाफिज़ खान को हटा करके एमडी इम्तियाज़ को, मोहम्मद इम्तियाज़ को जो है एमएलए की टिकट इस बार वाईएसआर कांग्रेस से मिली है। और सातवीं है महबूल अहमद मकबूल <coughs> अहमद को टिकट दिया गया है। अब इन सात के सात एमएलए सीट्स की जो टिकट्स YS Jagan Mohan Reddy Garu ने देकर के जो है मुसलमानों के साथ इंसाफ करने की कोशिश की है और मुसलमानों का दिल जीतने की कोशिश की है, इसका पूरा खुलासा में जो है क्या वाकई में इनकी ये स्ट्रैटेजी, क्या ये वाकई में जो है मुसलमानों का दिल जीत सकते हैं, क्या मुसलमानों के के लिए उन्होंने सिर्फ जो है एक चॉकलेट दिया है, क्या माजरा है इसके पीछे? तो पूरी डिटेल्ड एनालिसिस एक एक करके हर एक हलके की, सात तो सात हलके की आ, हर दिन जो है किसी ना किसी एक हलके की जो है रिपोर्ट, ग्राउंड रिपोर्ट लेकर के आ, आ, जो है पिछले इलेक्शन में कौन जीता था, कितनी मार्जिन से जीता था, क्या ये साथ के साथ कैंडिडेट जीत पाएंगे या नहीं जीत पाएंगे, या जो है हारने जहां पे वाईएसआर कांग्रेस जो है हार सकती है वहां पे इन लोगों को टिकट दे करके जो है बलि का बकरा बनाया गया है, कुर्बानी का बकरा बनाया, या वाकई में जो है YS Jagan Mohan Reddy Garu जो है मुसलमानों का दिल जीतना चाहते हैं। ये तमाम डिटेल्स के लिए बने रहे हैं हमारे इस YouTube channel Farhan Rasheed TV पर। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। रोज़ हम जो है एक एक हल्के की जो है एक एक असेंबली क्षेत्र की रिपोर्ट आपको लेकर के आएंगे। ये तमाम सात सीटों के एमएलए अगर जो है जीत पाएंगे तो andhra pradesh में हमारी खुद की जो है रिप्रेजेंटेशन बहुत स्ट्रांग होगी और जो सीए का डर है, एनआरसी का डर है, एनपीआर का डर है और 4% मुसलमानों का रिजर्वेशन को लेकर के लिए जो डर है वो हट जाएगा, क्योंकि हमारी आवाज़ जो बनने वाली है ये 7 एमएलए। तो ये 7 एमएलए क्या हमारी उम्मीद पर खड़े उतरेंगे, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन YS Jagan Mohan Reddy Garu ने कोई कसर नहीं छोड़ी है जो है मुसलमानों का दिल जीतने के लिए। तो अब देखना है कि क्या, देखिए पूरी की पूरी जो है पॉजिटिव पॉइंट्स वाईएसआर कांग्रेस के साथ ही है, जगन मोहन रेड्डी गारू के साथ ही है, माइनॉरिटी का दिल जीतने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। और दूसरी तरफ जो है टीडीपी और जनसेना ने मुसलमानों के साथ दूरी बरकने के पूरे पूरे जो है जितने भी वो तर, तरकीब जो है लगा सकते सारे तरकीब उन्होंने अपना लिए हैं। अब देखना यह है कि इसी और ये और तो और जो है सिर्फ एक ही मुस्लिम एमएलए की सीट टिकट जो है दे करके चंद्रबाबू नायडू गारू ने सीधा सीधा जो है मुसलमानों से दूर हटने का फैसला ले लिया होगा शायद, ये नज़र आ रहा है। लेकिन अब देखना यह है कि चंद हलकों में जो है मुसलमान जो है वाईएसआर कांग्रेस के लोकल लीडरों से नाराज है, जो सिटिंग एमएलए हैं।
उनसे तो नाराज़ हैं। क्या ये नाराज़गी दूर हो पाएगी या नहीं हो पाएगी? क्या जगन मोहन रेड्डी गारू इनको कॉन्फिडेंस में ले पाएंगे या नहीं ले पाएंगे? ये आने वाला वक्त ही बता पाएगा। अब फिलहाल आपसे इजाज़त मांगता हूं, इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारे इस वीडियो को खूब वायरल करो ताकि तमाम andhra pradesh के मुसलमानों को इस बार जो है इंसाफ मिल सके। फिलहाल आपसे इजाज़त मांगता हूं, दुआ में याद रखें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। आपका farhan rasheed, farhan rasheed TV।